Hello everyone, welcome to ixamBee students. मेरा नाम है कैलाश तिवारी, आप सभी का स्वागत है अपनी आज की इस वीडियो में। हम डिस्कस करने वाले हैं उन चार चीज़ों के बारे में जो आज हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने सीकर राजस्थान से किसानों के लिए या फिर हमारे फार्मर्स के लिए आ, हम कह सकते हैं लॉन्च की या फिर रिलीज की। उन चारों चीज़ों में क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले है 1.25 लाख प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्रों का शुभारंभ किया गया। 1.25 लाख नंबर याद रखिए, क्योंकि ये चार सिर्फ समाचार नहीं है, ये हमारे आगे आने वाले एग्जामिनेशन में एक या दो नंबर का सवाल हो सकता है। सेकंड है urea gold, sulphur coated urea का शुभारंभ किया गया। कुछ ही दिन पहले हमने डिस्कस किया था पीएम प्रणाम के साथ, कैबिनेट में गवर्नमेंट ने मंजूरी दी थी और आज इसको लॉन्च कर दिया गया। डेट याद रखिएगा 27 जुलाई, क्योंकि NABARD का एग्जामिनेशन हो सकता है पास में हो तो ये क्वेश्चन पूछे जाए। pm kisan की फोर्टीन्थ installment के रूप में साढ़े आठ करोड़ किसानों के खाते में 17,000 करोड़ से अधिक की राशि का हस्तांतरण या फिर ट्रांसफर किया गया। फोर्थ चीज है डिजिटल कॉमर्स के लिए ओएनडीसी पर 1600 से अधिक एफपीओज की ऑनबोर्डिंग की गई। ये चारों चीजें क्या है इनको डिटेल में समझेंगे। pm kisan की फोर्टीन्थ installment रिलीज हुई, ये तो आपको डायरेक्ट समझ आता ही है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे one lakh twenty five thousand P M K S K प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र, ये क्या चीज है इनको डिस्कस करते हैं। आप और हम, जैसे कि आज के टाइम पे हमें मान लीजिए कि आज हमें जाना है, हमें कपड़े भी लेने हैं, कुछ ग्रॉसरी भी लेनी है, कुछ बर्तन भी लेने हैं और भी कुछ हमें सामान लेना है, तो आपके माइंड में क्या आता है? आज के टाइम पे हम बाजार जाने से ज़्यादा हम प्रीफर करते हैं कि पास में विशाल मेगा मार्ट है या फिर जियो मार्ट है या रिलायंस मार्ट है, कुछ कोई भी मार्ट है, हम वहाँ चले जाते हैं। बेसिकली कहने का मतलब है हम मॉल में चले जाते हैं क्योंकि सारी चीज़ें हमें एक जगह पे मिल जाती हैं और कुछ अच्छे रेट पे भी मिल जाती हैं, तो दोनों फायदे हमें होते हैं। सेम चीज़ किसानों के लिए, किसान को फर्टिलाइजर के लिए अलग जगह जाना पड़ता था, पेस्टिसाइड्स के लिए अलग जगह जाना पड़ता था, इरिगेशन या फिर इम्प्लीमेंट से रिलेटेड कोई चीज़ें हैं उसके लिए अलग जगह जाना पड़ता था। और उन सबसे बड़ी बात कि अगर फार्मर्स के लिए कोई स्कीम है तो उनका उन्हें पता चल ही नहीं पाता था। तो गवर्नमेंट ने किया, प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र बनाए गए जिसमें ये सारी की सारी चीज़ें एक ही जगह पे मिलेंगी। तो जो ऑलरेडी हमारे फर्टिलाइजर स्टोर्स हैं या फिर जितने भी agriculture स्टोर्स हैं उनको कन्वर्ट किया गया प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र में। यहाँ पे सारी चीजें एक वन पॉइंट सॉल्यूशन या फिर हम कहते हैं वो जो वन स्टॉप सॉल्यूशन वो बनाया गया। ये इसकी शुरुआत अगर हम कहें कि प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र, इसकी शुरुआत की गई थी सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को, जब ट्वेल्थ इंस्टॉलमेंट रिलीज की गई थी। आज 27 जुलाई है 2023 में जब फोर्टीन इंस्टॉलमेंट रिलीज हुई है और साथ ही साथ one lakh twenty five thousand P M K S के डेडिकेट किए गए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इफ्को का सेंटर है और उसको कन्वर्ट किया गया है प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र में। इससे पहले जब हमने दिखाया था आपको ग्रोमोर या प्राइवेट थे। तो ये सारी चीजें हैं जो प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र से दूर होंगी। मतलब यहाँ पे वन स्टॉप सोल्यूशन होगा agriculture से रिलेटेड सारे ही इनपुट्स के लिए, इवन सॉइल हेल्थ कार्ड या फिर वो सारी चीजें भी यहाँ पे एड्रेस की जाएंगी। तो फार्मर को केवल एक ही जगह जाना है, मतलब किसान समृद्धि केंद्र माने किसानों का मॉल, आप इसको समझ सकते हैं। ये हमने तब भी डिस्कस किया था। कृषि संबंधित जानकारी, उर्वरक, बीज, उपकरण सब उपलब्ध होंगे, मिट्टी, बीज, उर्वरक की जांच की सुविधाएं मिलेंगी और रेट भी यहाँ पे ठीक मिलेंगे, या फिर हम जैसे कह सकते हैं कि सब्सिडाइज गवर्नमेंट, क्योंकि आप सभी को पता है हमारे यहाँ पे जो यूरिया की बोरी अगर हम कंपेयर करेंगे बाकी कंट्रीज से, जो कि आज आ, मोदी जी ने भी बताया था अपनी आ, इस प्रोग्राम के लॉन्च में, जो हम 266 रुपीज़ की यूरिया की बोरी यहाँ पे खरीदते हैं वो पाकिस्तान में 800 की, बांग्लादेश में 1600 की, चाइना में 2100 रुपए की और अमेरिका में 3000 रुपए की मिलती है। तो आप ये समझिए हम 300 रुपए से भी कम में खरीदते हैं, वही वो यूरिया बाकी कंट्रीज में कितने डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस पे मिलता है। तो ये सारी नॉलेज भी होनी चाहिए, ये सारा कुछ पता भी होना चाहिए और ये सही प्राइस में ही फार्मर को मिलना भी चाहिए, इसलिए प्रधानमंत्री समृद्धि केंद्र बनाए गए हैं। देन इसके बाद जो लॉन्च है सल्फर कोटेड यूरिया का वो किया गया, जिसको हम यूरिया गोल्ड बोलते हैं। अब यूरिया गोल्ड क्या है? इससे पहले था नीम कोटेड यूरिया, अब आया है सल्फर कोटेड यूरिया। तो यूरिया जो है, यूरिया तो यूरिया है और उसमें क्या कोट कर दिया गया है, सल्फर की कोटिंग कर दी गई है। यूरिया मुझे आप फॉर्मूला बताइएगा कमेंट बॉक्स पे लिख के, यूरिया का क्या फॉर्मूला होता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ये सॉइल में सल्फर की मात्रा को भी बढ़ाएगा, मतलब सल्फर भी प्रोवाइड करेगा। More economical and efficient than the neem coated urea, उससे ज़्यादा इफिशिएंट है। साथ ही साथ reduces the input cost of farmer, extension of urea subsidy, ये तो पिछली बार की बात है। तो ये यूरिया गोल्ड के बारे में है। यूरिया गोल्ड माने सल्फर कोटेड यूरिया। ये क्वेश्चन सिंपल हो सकता है कि यूरिया गोल्ड हम किसे कहते हैं, जिसमें सल्फर की कोटिंग होगी उसे हम यूरिया गोल्ड कहेंगे। पीएम किसान की फोर्टीन इंस्टॉलमेंट के बारे में हम समझ ही चुके हैं। उसके बाद जो चौथी चीज थी वो है launch of 1600 FPOs onboarded with ONDC। तो ओएनडीसी के साथ, ओएनडीसी क्या है, एक ओपन प्लेटफॉर्म है, open network for digital commerce, जिसने will witness the onboarding of 1600 farmer producer organisations. तो यहाँ पे बेसिकली होगा क्या, एफपीओज को डायरेक्ट एक्सेस रहेगी डिजिटल मार्केटिंग की, ऑनलाइन पेमेंट की, B to B, B to C transaction की, encourages local value addition, catalysing growth of logistics in rural area. तो बेसिकली एफपीओज के थ्रू हम डेवलपमेंट करना चाहते हैं। क्यों? गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की थी 2020 में, आप देखेंगे the FPO initiative was launched in February 2020। ये लास्ट टाइम NABARD में क्वेश्चन भी आया था कि इसकी टारगेट अचीवमेंट डेट कब है। With a total budget of 6,865 crore rupees to set up 10,000 new FPOs in next 5 years. तो वहीं ओएनडीसी क्या हेल्प करेगा इनके डिजिटल ऑनबोर्डिंग की। तो ये चौथी चीज है जो आज रिलीज की गई। प्रधानमंत्री Kisan Samman Nidhi के बारे में आप सभी को पता है, फोर्टीन इंस्टॉलमेंट लॉन्च की गई है, 2019 में ये स्कीम लॉन्च की गई थी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक एम्बिशियस या फिर महत्वाकांक्षी परियोजना है जिसमें कि हर एक किसान को, हर एक किसान मतलब कोई भी फार्मर जिसके पास भी लैंड होल्डिंग है, केवल एक्सक्लूजन कैटेगरी के फार्मर्स को छोड़ के उन सभी फार्मर को हर साल छः हज़ार रुपये उनके फाइनेंशियल या फिर इनकम सपोर्ट के लिए दिए जाते हैं और दो हज़ार रुपये की इंस्टॉलमेंट एक क्वार्टर में मतलब फोर मंथ के इंटरवल में दी जाती है। और ये जो अभी इंस्टॉलमेंट दी गई है ये फोर्टीन्थ इंस्टॉलमेंट दी गई है। जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट दी गई थी वो दिसंबर 2018 से मार्च 2019 के लिए दी गई थी। सो ये था pm kisan के बारे में। तो ये चार चीज़ें थी, चार चीज़ें याद रखिएगा। pm kisan की 14 इंस्टॉलमेंट रिलीज हुई है। दूसरा जो पीएम के एस के हैं प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र, वो one lakh twenty five thousand dedicate किए गए हैं नेशन को। यूरिया गोल्ड को लॉन्च किया गया है, साथ ही साथ ओएनडीसी के साथ 1600 एफपीओज की ऑनबोर्डिंग की गई है। एफपीओज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो दोस्तों ऐसे ही प्रिपेयर करते रहें ixamBee के साथ to make your preparation 50% faster. किसी भी एग्जामिनेशन को, agriculture एग्जामिनेशन को आप टारगेट करते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म पे आपको सभी के मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे। आप ज़रूर अटेम्प्ट करें। किसी भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन के लिए आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं। इसकी पीपीटी आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी और हमारी इसी वीडियो के लिंक पे भी मिल जाएगी। So this is all for today. Thank you everyone for watching this video and have a very great day ahead.